अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपका? उम्मीद है आप लोग सब खैर आफ़ियत से होंगे और आप लोगों के बर्ड्स भी जो हैं वो भी ठीक होंगे। जैसा कि व्यूअर्स आप लोगों ने देखा है कि आज की वीडियो का टॉपिक है कि आप लोगों ने रेड आइज़ की प्रोडक्शन जो है वो कैसे इंक्रीज़ करनी है। मुझे काफ़ी व्यूअर्स की जो हैं कॉल्स आए हैं, मैसेजेस भी आई हैं कि माशाल्लाह मैंने जो लास्ट Breeding Progress की वीडियो लगाई है उसमें मेरे पास जो रेड टू रेड की पेयरिंग है उसमें बहुत अच्छी प्रोडक्शन आई है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक लगा दूँगा, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। उसमें मैंने अपने सारे जितने भी पेयर्स हैं मास्टर केज में उनकी सब की वन बाय वन प्रोग्रेस दिखाई है। और जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता होगा कि मैंने जितनी भी पेयरिंग की है रेड आइज़ की, Albino की, वो सब रेड टू रेड की है। मैंने कोई भी स्प्लिट की पेयरिंग नहीं की। रेड Albino टू Albino लगाया, Albino टू Cremino लगाया है। तो आज मैं अपने व्यूअर्स के साथ जो है इसकी कुछ पांच जो है वो गोल्डन टिप्स शेयर करने लगा हूँ कि किस तरह आप लोग जो है अपनी रेड आइज़ की प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आप लोगों ने वीडियो बिल्कुल स्किप नहीं करनी और एक एक पॉइंट जो है वो बहुत ही यानी कि इम्पॉर्टेंट है। अगर आप लोग उसको फॉलो करेंगे तो आप लोग के पास भी जो है इंशाल्लाह पाँच से छः की एवरेज आएगी रेड टू रेड की। तो मुझे आ, हो गए हैं इस हॉबी में Lovebirds को ब्रीड करवाते हुए बारह से तेरह साल हो गए हैं। तो इसलिए मैंने उसमें जो कुछ सीखा और मैंने जो अपनी वर्किंग्स की उसकी बेस पे मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करूँगा। तो आप लोगों ने वीडियो ज़रूर देखनी है। और जो मेरे इस चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो मैं उनको बता दूं कि मेरा नाम जो है वो Aamyr Khattak है और मैं Pakistan से हूँ, Lahore सिटी से, और मैं Lovebirds जो है वो ब्रीड करवा रहा हूँ। और आप लोग जो जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें, क्योंकि मैं हर वीक में जो है आप लोगों के लिए वीडियोस लेके आता हूँ जिसमें मैं आप लोगों के साथ टिप्स और अपनी Breeding Progress और बाकी चीज़ें भी जो हैं वो शेयर करता हूँ। तो आप लोगों को फ़ौरन उसकी नोटिफिकेशन तभी आएगी अगर आप लोगों ने बेल आइकन को जो है वो प्रेस किया होगा। तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो के एंड पे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। तो चलें बग़ैर टाइम वेस्ट किए अब स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जी तो फ्रेंड, सबसे पहला जो पॉइंट है जिसमें आप लोग रेड आइज़ की प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर सकते हैं। अच्छा, जब मैं रेड आइज़ की बात कर रहा हूँ तो मैं इसमें तीनों, मैं, मेरे पास जो है वो तीन म्यूटेशंस रेड आइज़ में लगी हैं, Albino रेड आइज़, Cremino और Palefellow. तो मैं उन तीनों के बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि आप लोगों ने मेरी जो है Breeding Progress की वीडियो में देखा होगा कि माशाल्लाह मेरे पास Palefellow की भी अच्छी प्रोग्रेस आई है, उसमें भी पाँच से छः की एवरेज है और विजुअल निकले हैं मेरे पास। और Albino और Cremino में पाँच से छः जो है मेरी हर पेयर की एवरेज है, इससे कम किसी की एवरेज नहीं है। और ये भी अभी जो आप स्क्रीन पे बच्चे देख रहे हैं ये भी एक ही पेयर के बच्चे हैं, तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि माशाल्लाह चार जो हैं वो क्रीमिनोज़ हैं और एक जो है वो Albino है। तो व्यूअर्स माशाल्लाह भी आप लोगों ने ज़रूर कहना है इनको देख के, माशाल्लाह देखें कितने हेल्दी बच्चे हैं।
तो व्यूअर्स, जो पहला पॉइंट है कि आप लोग रेड आइज़ में प्रोडक्शन जो है वो किस तरह इंक्रीज़ कर सकते हैं, वो है स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन और पेडिग्री। आप लोग जितनी मर्ज़ी अच्छी मेडिसिन्स दे दें, मल्टीविटामिन्स दे दें, लेकिन अगर आप लोगों के पास ब्लड लाइन वीक है तो आप लोगों को सारे वो इश्यूज़ आएंगे कि फ़ीमेल जो है बच्चे सही नहीं पाल रही, ठीक है, पाँच में से बच्चे तो निकल आते हैं लेकिन एक या दो बचता है या डेड एंड शेल हो जाते हैं। जितने भी मसले हैं जो कि मैं अपनी बाकी पुरानी वीडियोस में बता चुका हूँ, तो उनको दोबारा मुझे दोहराने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है कि क्यों बच्चे मरते हैं, Lovebirds को ब्रीड कराने में क्या मिस्टेक्स होती हैं, वो आप मेरे चैनल पे जाके सारी वीडियोस देख सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको जो जिस चीज़ पे फोकस कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ ब्लड लाइन और पेडिग्री। ब्लड लाइन किस तरह बनती है, मेरे पास भी जितने Albino रेड आइज़ और क्रीमिनोज लगे हैं, इनके पीछे पूरी दस साल की वर्किंग है। मैंने direct red to red pairing नहीं की, मैंने स्प्लिट और ब्लैक आइज़ को करके अपना ब्लड लाइन पहले बनाई है, उसको स्ट्रॉन्ग किया है, ग्रीन बर्ड्स को इंट्रोड्यूस किया है अल्बीनोस के अंदर। लेकिन एक बहुत टाइम टेकिंग काम है। अगर मैं वो वर्किंग आप लोगों को यहाँ बताने लग जाऊँ तो आप लोगों को पाँच छः साल अपनी ब्लड लाइन बनाने में लग जाएंगे। तो बजाय इसके कि आप लोग वेट करें, पाँच छः साल अपनी वर्किंग करें, मैं हर किसी को ये मशवरा दूंगा कि आप अच्छे ब्रीडर से, जिसके पास भी अच्छी ब्लड लाइन है, अच्छी एवरेज है, उससे उसके chicks ख़रीद लें, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा कि जैसे आजकल Albino और Cremino है, आप लोगों को फेसबुक पे एड्स भी नज़र आ रही होंगी कि Cremino इतने का सेल हो रहा है, Albino के इतने का हो रहा है। और अक्सर व्यूअर्स कॉल करके कहते हैं कि भाई आपका तो जो Albino का रेट है वो ज़्यादा है, Cremino का ज़्यादा है, मतलब प्राइसेस में जो है कंपैरिजन करने लग जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बता दूं कि जो आपको, मैं यहाँ पे प्राइस नहीं कोट करूँगा, आपको जो कम प्राइस में बर्ड दे रहा है, आप ज़रा जाके उसके पास एवरेज देखें। अगर पेयर ने एक ही बच्चा निकाला है, Cremino पाला है और वो बंदा आपको सेल कर रहा है सस्ते में Cremino, खुद आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कल को आपके पास कितने क्रीमिनोज निकलेंगे। वो पेयर भी आपके पास एक दो बच्चे ही निकालेगा। इसी तरह जो फीमेल सिर्फ दो या तीन अंडे देती है, उसके अगर आप बच्चे लेंगे, कल को वो बच्चे भी जो है एक या दो करेंगे। ये चीज़ बहुत मैटर करती है बर्ड्स में, और जो पुराने लोग हैं इस हॉबी में वो मेरी वीडियो देख के ज़रूर इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि ब्लड लाइन जो है वो बहुत मैटर करती है। जो फीमेल्स छः से सात अंडे देती है उसके बच्चे जो हैं वो आगे उतने ही अंडे देते हैं। जो फीमेल कम अंडे देती है उसके बच्चे कम अंडे देते हैं। कुछ मेल्स ऐसे होते हैं जो बहुत आसानी से पेयर अप नहीं होते, वो थोड़े शाय होते हैं। अगर आप उस पेयर के बच्चे ख़रीदेंगे वो भी आगे जाके उनमें भी वही वही क्वालिटीज़ आएंगी, वही ट्रेड्स आएंगे। ये सब चीज़ें डीएनए के थ्रू जो है आती हैं बच्चों में भी और क्या कहते हैं आगे जितनी भी आपकी जनरेशन उसमें आती है। तो अगर आप किसी अच्छे नॉन ब्रीडर से एक बर्ड लेते हैं और उसका रेट नॉर्मल बर्ड से ज़्यादा होता है तो उसकी मेन वजह ये होती है कि भाई उसने पीछे एक वर्किंग की है, उसने अपना एक टाइम लगाया है, और आपने जो एक पेयर से, आपने जो नॉर्मल दो तीन पेयर से कमा के प्रोडक्शन लेनी है वो आपको एक ही अच्छे पेयर से मिल जाएगा। इसकी मैं एग्जांपल यूँ भी दूंगा, फॉर एग्जांपल आपने तीन पेयर लगाए हैं Albino रेड आइज़ के और आपको हर पेयर दो या तीन बच्चे दे रहा है। आप देखें आपकी तीन पेयर पे कॉस्ट जो है वो लगी हुई है और इन द एंड आपको क्या बच्चे मिल रहे हैं, छः से नौ। लेकिन अगर आपके पास एक ही Albino रेड आइज़ का स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन का बच्चा लगा हुआ है वो आपको पाँच से छः बच्चे दे रहा है, तो फिर बताएं बेस्ट क्या है? बेस्ट ये नहीं है कि आप एक पेयर पे पैसा लगा लें और वही आपको प्रोडक्शन अच्छी दे और आप उसके अंडे जो हैं वो फोस्टर करें और उससे ज़्यादा प्रोडक्शन लें। तो इसलिए मैं यहाँ पे यही फोकस करूँगा कि बेशक आप ज़्यादा पैसे पे कर लें, लेकिन चीज़ वही लें जो आपको आगे फ़ायदा दे रहा है। क्योंकि बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इन चीज़ों को रखना चाह रहा है, हर किसी की यही कोशिश होती है कि यार मैं जो इन्वेस्ट कर रहा हूँ मुझे उसका रिटर्न उससे अच्छा मिले। तो इसलिए मेरा भी यहाँ पे आप लोगों से यही है कि ब्लड लाइन और पेडिग्री देख के बर्ड्स लें, ठीक है, और हमेशा उस ब्रीडर से लें जिसके पास जो है अच्छी इसकी प्रोडक्शन है। जब भी Chicks ख़रीदें, कुछ ख़रीदें, आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए इसके पेरेंट्स क्या हैं, उनकी एवरेज क्या है, उस बंदे के पास ब्रीड किस तरह आ रही है। ब्लाइंडली मत Chicks लिया करें कि कोई भी नेट पे फेसबुक पे ऐड लगा देता है कि दो या तीन Albino या Cremino के Chicks अवेलेबल है और हम लोग धड़ाधड़ जो है कॉल करते हैं और उठा के ले आते हैं और हम लोग को कोई पता नहीं होता कि इसमें से जो है कैसे निकलेंगे, ये फीमेल बच्चे से ही फीड भी करवाती है, पालती है, ये कैसी है। तो इस तरह अगर आप हर बंदे से उठा के ले लेंगे फिर वही मसले होंगे कि मेरे पास तो Cremino की एक रेशो आती है, मेरे पास तो अल्बाइनोज जो है वो कम निकलते हैं। तो यहाँ पे मेन जो है फैक्टर वो यही है कि अच्छी पेडिग्री स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन का बर्ड्स लें, थोड़े पैसे ज़्यादा कर लें, लेकिन वो आपको पहले क्लच में जो है आपको सारा रिटर्न जो है उस चीज़ों का मिल जाएगा। और आप लोग देखें माशाल्लाह कितने एक्टिव बच्चे हैं, अभी बिल्कुल ये मदर फीड पे हैं, छोटे हैं, लेकिन ये बार बार बॉक्सेस से बाहर आ रहे हैं। तो ये बहुत मैटर करता है कि बच्चे कितने एक्टिव हैं, कितने अच्छे हैं, उनकी ग्रोथ कितनी अच्छी जा रही है, ये सब चीज़ें भी ब्लड लाइन पे जो है वो मैटर करती है। तो पहला पॉइंट जो हो गया रेड टू रेड की पेयरिंग का, प्रोडक्शन बढ़ाने का, वो है कि आप लोगों ने हमेशा जो है स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन और अच्छी पेडिग्री के जो है वो बर्ड्स लेने हैं। दूसरा पॉइंट जो है वो है मेरा कि अभी कभी भी आप लोगों ने सिबलिंग्स की पेयरिंग नहीं करनी। फॉर एग्जांपल अगर आप लोग एक अच्छे ब्रीडर से दो तीन बर्ड्स लेते हैं तो वो आप लोगों ने एक पेयर के नहीं लेने, बहन भाई नहीं लेने। अगर आप तीन बर्ड्स उससे एक पेयर के लेते हैं तो आपको तीन ही दूसरे पेयर के लेने चाहिए, ताकि आप जब पेयरिंग करें तो वो सेम के ना हो। और आपको पेडिग्री ज़रूर पता होना चाहिए कि मैंने जो भी Cremino Albino ख़रीदा है इनके माँ बाप कौन हैं। कभी भी आप लोगों ने सेम बहन भाइयों की पेयरिंग नहीं करनी, चाहे जितना मर्जी स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन हो, अच्छी पेडिग्री का बर्ड्स हो, आपके पास इश्यूज आएंगे। Chicks जो हैं वो डेड इन शेल होंगे, फर्टिलिटी का इशू भी आएगा, कुछ अंडे फर्टाइल नहीं होंगे, और बच्चे जो हैं अगर उनको फीमेल फीड भी करवाएगी तो वो सर्वाइव नहीं करेंगे। तो पॉइंट नंबर टू है कि कभी भी सिबलिंग्स की जो पेयरिंग है वो आप लोगों ने नहीं करनी। तीसरा पॉइंट जो है वो है मेरा अपना सीक्रेट हर्ब्स का फार्मूला। मैं खुद जो है वो बारह से पंद्रह चीज़ों की जो है वो नेचुरल हर्ब्स से बनाता हूँ सॉफ्ट फीड। अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो मेरे चैनल पे जाएं, माय सीक्रेट हर्ब्स फार्मूला के नाम से वो वीडियो है, मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक भी डाल दूंगा। आप लोगों ने ज़रूर जो है वो जितनी भी बारह से पंद्रह चीज़ों का मैंने बताया है वो आपने उसी क्वांटिटी और रेशो में बना के अपनी सॉफ्ट फीड में डेली अपने बर्ड्स को देनी है, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके जितने भी रेड के रेड आइज़ के बच्चे निकले हैं वो सर्वाइव करें।
इवन के Palefellow भी लोगों के पास हैच होते हैं लेकिन सर्वाइव नहीं होते। तो अगर आप लोग वो हर्ब्स वाली वीडियो जो है मेरी उसको वैसे ही फॉलो करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आप लोगों के पास भी जितने Chicks आएंगे सब के सब जो हैं सही सर्वाइव करेंगे। तो वो वीडियो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो मेरे पास जो Breeding Progress की वीडियो आई थी उसमें भी लोगों ने बहुत उस पर कहा था कि आप जो फार्मूला यूज़ करते हैं वो बताएं। और मैंने जो सॉफ्ट फीड की वीडियो भी जो दी उसमें भी बताया कि मैं जो है ये मेडिसिन वगैरह डी न्यूट्रिकल प्राइम ये चीज़ें बिल्कुल यूज़ नहीं करता। मैं अपनी जो है वो हर्ब से जो है वो सॉफ्ट फीड तैयार करता हूँ और मेरी जितनी भी सॉफ्ट फीड है उसमें हंड्रेड परसेंट नेचुरल चीज़ें हैं। तो आप लोग भी ज़रूर वो यूज़ करें और वो यूज़ करने के बाद मेरे से आप लोगों ने अपना जो है वो एक्सपीरियंस भी ज़रूर शेयर करना है कि उसके बाद जो अगला क्लच आप लोगों के पास आया है उसमें Chicks की क्या रेशो रही है, Chicks की सर्वाइवल क्या रही है, आप लोगों ने ज़रूर मुझे उसका जो है वो फीडबैक देना है, ठीक है। तो वो वीडियो जिन्होंने नहीं देखी ज़रूर मेरे चैनल पे जाएं और वो वीडियो देखें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। वो वीडियो भी काइंडली कंप्लीट देखिएगा, तभी आप लोगों को समझ आएगा। अगर आप उसमें से एक भी इंग्रेडिएंट जो है वो मिस कर देंगे तो आपको इफेक्टिव जो है वो फार्मूला नहीं मिलेगा। आपको कंप्लीट उसी तरीके से जो है वो फार्मूला बनाना है और डेली वो फार्मूला आप लोगों ने जो है वो यूज़ करना है। तो ये है पॉइंट नंबर थ्री। पॉइंट नंबर फोर है, आप लोगों ने आज के बाद हमेशा याद रखना है कि Albino, Cremino, Palefellow जितने भी रेड आइज बर्ड हैं, आपने जब भी इनसे ब्रीड लेनी है इनकी एज बारह महीनों से ऊपर होनी चाहिए। कभी भी आपने आठ, नौ, दस महीने का पेयर नहीं लगाना। मेरे पास जितने रेड टू रेड के पेयर्स लगे हुए हैं सबकी एज एक साल से ज़्यादा है। अच्छा, कई लोग कहते हैं कि हमने तो लगा लिया दस साल का, दस महीने का जो है पेयर, दो तीन बच्चे निकल आए, बच भी गए। अगर आप कम एज में बर्ड से ब्रीड ले लेंगे वो हमेशा के लिए आपका बर्ड ख़राब हो जाएगा। फीमेल की जो बॉडी है वो अंदर से डेवलप ही नहीं हुई और आपने उससे जो है एक पूरा ब्रीडिंग का जो है वो साइकिल चलवा लिया है, Breeding Progress जो है वो उससे करवा ली है, तो उसकी बॉडी जो है वो डेफिशिएंट रह जाएगी। कल को अगर आप एज बड़ी करके भी उससे ब्रीड लेंगे ना तो वो आप लोगों को वो एक मज़ा नहीं आएगा, वो आउटकम नहीं आएगा जो एक एक उस पेयर से आता है जिसको प्रॉपर टाइम मिला हो, ठीक है। तो ये आप लोगों ने हमेशा बात याद रखनी है, लालच नहीं करनी। जहां आप दस महीने का बर्ड लगा रहे हैं, दो महीने और वेट कर लें, बजाय इसके कि आपके पास पहला क्लच इनफर्टाइल जाए, डेड इन शेल जाए, या सिर्फ एक से दो बच्चे की आपके पास एवरेज आए। तो बेहतर नहीं है आप दो महीने बाद बॉक्स लगा लें और आपके पास पाँच से छः की एवरेज आए, ठीक है। तो आप लोगों ने ज़रूर जो है वो बारह महीनों से जो बड़े बर्ड्स हैं उनको बॉक्स देना है, उससे कम एज के बर्ड्स को कभी भी आप लोगों ने बॉक्स नहीं देना। ये आपने हमेशा याद रखना है रेड टू रेड की पेयरिंग में। पांचवा जो मेरा रूल है वो यही है कि अगर आप लोग ये चारों पॉइंट्स जो है वो फॉलो करते हैं तो आप लोगों को कोई ज़रूरत नहीं है अपने रेड आइज बर्ड के साथ स्प्लिट लगाने की या ब्लैक आइज लगाने की, क्योंकि आपके पास हर क्लच में जो है वो ब्लैक ब्लैक आइज बच्चे निकलेंगे, स्प्लिट निकलेंगे, और वो आपको उस तरह से प्रॉफिट नहीं देंगे जो कि एक रेड देता है।
तो अगर आप ये चारों पॉइंट्स जो हैं वो मेरे फॉलो करते हैं तो आप भी मेरी तरह जितनी भी पेयरिंग्स हैं, Palefellow की मैं बात नहीं कर रहा, Albino और Cremino की कर रहा हूँ पॉइंट नंबर फाइव में, जितने भी आपके बर्ड्स हैं उन सबको रेड टू रेड ही पेयर करिए। कभी भी स्प्लिट या ब्लैक आइज़ के साथ पेयर ना करें, उसमें आपके पास जो है वो ब्लैक आइज़ बच्चे ज़्यादा आएंगे, वेस्टेज ज़्यादा आएगी और पाँच हैं अगर उसमें से तो खाली दो रेड आइज़ आ जाएंगे या एक रेड आइज़ आ जाएगा, तो वो आप लोगों को उस तरह का प्रॉफिट नहीं होगा, उस तरह का फ़ायदा नहीं होगा। तो अगर आप लोग सही प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, आप लोग सही फ़ायदा जो है इससे लेना चाहते हैं, तो उसमें यही है कि रेड टू रेड पेयरिंग करें और जैसे मैंने पेयरिंग की है वही करें। अगर आप मेरे चारों पॉइंट्स फॉलो करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से अगर आप लोग भी रेड टू रेड पेयरिंग करेंगे, आप लोगों के पास सारे जितने भी अंडे होंगे फर्टाइल होंगे, बच्चा खुद जो है वो हैच होगा नेचुरली, आप लोगों को कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि डेड इन शेल हो रहा है या अंडों के लिए मैं ह्यूमिडिफायर लगा रहा हूँ। मैंने अभी तक अपने शेड में कोई ह्यूमिडिफायर नहीं लगाया, आप लोगों ने वीडियो में देखा होगा। खुद नेचुरल हैचिंग होगी, ठीक है। फीमेल खुद बच्चे पालेगी अगर वो मेच्योर होगी, एज एक साल से ज़्यादा होगी, और इंशाल्लाह जितने भी बच्चे हैं किसी को डाइजेस्टिव इशू नहीं आएगा। अगर आप हर्ब्स की वीडियो जो है वो मेरी फॉलो करेंगे, आपके पास जितने बच्चे निकलेंगे वो अच्छे निकलेंगे। और अगर आप Albino टू Cremino और Albino टू Albino की जो है वो पेयरिंग करेंगे, आप लोगों के पास रेशो भी बहुत अच्छी आएगी। अगर आप विजुअल पेयरिंग करेंगे Albino टू Cremino, आपके पास क्रीमिनोज भी जो है वो ज़्यादा आएंगे। और क्रीमिनोज ज़्यादा बनाने के लिए जो है वो कौन सी पेयरिंग अच्छी होती है, इसके लिए भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं इस पर एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि क्रीमिनोज बच्चे जो हैं वो आप लोगों के पास कैसे आएंगे और वो कौन सी पेयरिंग है जिससे आप लोगों के पास ज़्यादा क्रीमिनोज आएंगे, कि अगर पाँच का क्लच है तो उसमें तीन से चार क्रीमिनोज आएँ। तो अगर वो वीडियो भी आप लोग देखना चाहते हैं, आप लोग चाहते हैं कि मैं अपना नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करूं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो पे जब मेरे टेन के जो हैं वो व्यूज़ आएंगे तो मैं फिर जो है आप लोगों के साथ क्रीमिनोज़ के जो हैं वो टिप्स शेयर करूंगा। इसलिए इस वीडियोस को जो है ज़्यादा से ज़्यादा Like करें, शेयर करें, और जब इस वीडियोस पे टेन के जो है वो मुझे व्यूज़ आ जाएंगे तो फिर मैं आप लोगों के साथ जो है जो बेस्ट पेयरिंग है जिससे Cremino के सबसे ज़्यादा बच्चे जो है वो आते हैं, अकॉर्डिंगली मैंने जो पेयरिंग की है वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी और आज की बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो थी, क्योंकि आप लोगों को पता है इस सीज़न में अल्बाइनोज़ और क्रीमिनोज़ जो हैं वो हॉट आइटम्स हैं, इनका रेट भी बहुत अच्छा चल रहा है। जो मेरे व्यूअर्स हैं देखने वाले, जो इसको as a second source of income use कर रहे हैं इस हॉबी को, तो मैं चाहता हूँ वो इस हॉबी से अच्छा से अच्छा अर्न करें। और अगर आप लोगों ने बर्ड्स रखे हैं, आप लोग उनकी सही केयर कर रहे हैं, तो आपका बर्ड्स भी जो है वो आप लोगों को रिटर्न अच्छा दे, आप लोगों को अच्छा प्रॉफिट हो। मेरी दुआ है कि जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और जितने भी लोग जो हैं इस हॉबीज़ में हैं, सबकी जो है Breeding Progress वो अच्छी से अच्छी जाए। अल्लाह आप लोगों के बर्ड्स में बरकत डालें। तो फ्रेंड्स, दुआओं में याद रखिएगा और मैं जो आप लोगों के साथ टिप्स शेयर करता हूँ इसको ज़रूर Like करिएगा और दुआ भी मुझे दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की दुआओं की बहुत ज़रूरत है।
और मुसलमान को जो है एक दूसरे के लिए दुआ ज़रूर करनी चाहिए। अगर आप दूसरे के लिए कुछ अच्छा सोचेंगे, किसी को अच्छी बात बताएंगे, तो इन रिटर्न अल्लाह आपको भी जो है आपके ब्रीडिंग में और बाकी भी लाइफ की जितनी भी रूटीन की चीज़ें हैं उनमें अल्लाह आप लोगों के लिए बरकत डालेगा। तो फ्रेंड, वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल मेरा ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ बहुत अच्छी अच्छी बर्ड्स की जो है वो टिप्स शेयर करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।